तो फाइनली गाईज यहाँ पर पालर का थोड़ा सा काम था, काम ने बटा लिया है और अभी थोड़ा सा फ्री हो गया है तो सोजे खाना पीना खा ले, काफी लेट हो चुगा है और यहाँ पर पती देओ भी बैठे हुए हैं साथ में और बहुत लोगों का बहुत वीडियो बनाते थे, आप लोग नहीं अच्छा लग रहा है आप लोगों को यह सब चीजों में देख करके, तो पहला तो dear, मैं बाहरी हूँ, मैं ऐसा कुछ नहीं है कि मैं कि मैं घुसी हुई हूई हूँ या कुछ भी है, अब जैसे होता नहीं कि आप शोशल मीडिया पे एक चीज़ मुझे बता दीचेगा, recording, recording खेलना, क्या अच्छी बात है, मैं बहुत बार इस चीज़ को कहीं हूँ और फिर से मैं एक चीज़ कह रही हूँ, जैसे आपको, suppose करो मेरे उपर कोई मुसीबत आगी, कोई मुसीबत आगी, मैं आप जानते हो ना, जैसे कि मैं हर ब recording का misuse कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो क्या आप लोग मेरा साथ नहीं दोगे, क्या आप लोग recording करने वाला और सबूत देने वाले का ही साथ दोगे, dear, मैं आपको बहुत सरल सब्धों में बता हूँ, जो लोग ऐसे हरकते करते हैं वो बहुत चीप होते हैं, उनका अपन कि रिस्तेदार, आप किसी से बात करो, आप अपने friend circle में बात करो, आपकी कोई recording कर रहा हो, आप अपना समझ के उसे बात करो, वो recording करके social media पे, यह वो किसी रिस्तेदार को बता देगा, तो आपको कितना बुरा लगेगा, शोचो यहाँ पे तो लोग recording करके direct social media पे डाल दे ठो मैं फिर से हर ब्लोग में बता ही हूँ मैं सचिन गया सपवोट बिल्कुल Ikौर्प बिल्कुल कर नहीं कर रहे हूं मैं केवल बता दू मैं मनीशा के साथ की लिए मैं वहां पर गई थी उनकि एक बात बताओ यार आप लूग तो यार उसको भी तो बुरा लगा होगा कुछ न कुछ और रही बात आप लोग में से बहुत लोग मुझसे कहते हो तुम ने उसको बदनाम कर दिया तुम एक और नाम कर दिया तो आयों जी जू से साधी कर लिए आप क्यूं इन सब चीजों में आप दूसे का घर बसता मैं तो बहुत चाहती थी कि उनका घर बसे, ऐसा नहीं है, और रही बात मैं कौन होती हूँ टीर बंदाम करने वाली, देखो ना मैंने कोई रिकॉर्डिंग लगाई है, ना मैंने कोई क्या बोलते हैं, जैसे लोक तरह के नामों से संबोधित उनको करते थे, मैंने ना कभी ऐ जैसे और रोधी किया है, थि थोड़ा एग्रसिव हुआ, मैंने रहों से संब इनको मैंने किया है, मैंने पर थे, यह मतलब नहीं मतलब निए कि मैंने किसी को बदणाम किया है, यह मतलब कि किसी का सबूत कहले हूँ, किसी की सारे forcément तुम भी जबात की दी ति डिखाती है कितनी चीज़ें डिखाती कितनातु किटना सबूत दे रही है। अगर आप मेरे चैनल पर जाके विजट करो कएसे सारी ब्लॉग देखो तो आपको कुछ ऐसा नहीं मिलेगा कि मैंने शामने आपकर बंद्नाम किया है। आज भी मैं सामने वाले से भी जब बात की थी, मैं वही पर वही चीज कह रही हूँ, भाई तुम भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ जो, मुवाउन करो, सामने वाला भी अपने परिवार के साथ खुश रहे, सचिन भया कि गलती यहां पर भाईया भी कहेंगे तो आप ल व्लॉग में कहती हूँ, इसको अगर आफ लाइन निप्टाया जाएगा बहुत लड़ने लगे यहां पर आके, आफ लाइन नहीं निप्टाया जा रहा है, आफ लाइन तुमको भी व्यूस खापना है, तो यार व्यूस नहीं चापना है, अगर मैं कोई भी चीजे नहीं मैं मनेशा से बात कर रही हूँ, या मैं किसी की टच में हो, सारे क्रियेटर के तच में हो, अगर बिल्कुल भी नहीं बोलूँगी, तब भी आप लोग कोहँगी, कि आरे चुप क्यूं बैठी हो, तुमको बोलना चाहये, तुमको बोलना चाही, जब बोलते हैं, टो हर को इसमुद्भी को सांध करें कल को किसी को खुदा नकास्ता कुछ हो जाय effectivement हुआ तो क्या करोग गफ यह दिखा कि मनिश्ठय कर रही है खालाना कर रही है एक यह गंदै चीज़ दोसस को शम्भोधित किया गया मैं तो बता रही हूं ना मैं तो गई थी केवल एक दिन दो चार घंटे एक वही जो थोड़ा सा मंदी संतिर में पूजा हुआ उसमें छोड़ दिया जाए हम लोग करने के लिए इतनी लोग कोसिस करे थे उसमें छोड़ दिया जाए अनुद् पिस नहीं है और स्रिष्टी दिदी गलत त्लट रby ourselves बिलकुल नहीं साथ दे रही है बिलकूल नहीं मेरी एक ब्लॉग में मैं यह नहीं कहूँगी कि सचिन ने जो किया सही किया मैं यह नहीं कहूँगी मैं बिलकुल कह रही हूँ सबकी जिंदगी यह ट्रैंगल यह तीन लोगों को जो मतलब एक दूसरे से मतलब बंधी ना इसमें सबकी जिंदगी खराब हो रही है मैं कभी नहीं चाहूँगी कि सा समेशा कह रही हूं पहले भी कहती थी आज भी कह रही हूं ये जितना ड्रामा है ना रिकारडिंग का धमकी का इस्क्रिन शॉट नहीं हैं मैं आपको बता दें च्छोटे च्छोटे च्रियेटर कि बात बता रही हूं वह बीचारे उनकी जा रही है जो सोच रहे हैं अपना चैनल बोनटाइस कर लें कोई सोच रहा है कि अपना छैनल है तो थोड़ी अर्णिंग कब आई जब तक आप उसमें तड़क भड़क मिढ़ना नहीं डालने तब तक पब्लीक देख भी नहीं थे उसी को सपर्ड पब्लीक भी कर रही है तो आप समझो स्रिष्टी दीदी केवल एक महिला का साथ दे रही है अगर एक महिला का साथ दे रही है आप एक चही आप बता दो ये फून, लाइक मतलब ये वीडियो करते करते हैं क्या आपका पती किसी और के बारे में सोचेगा भी या एक मजाक में भी करेगा तो क्या आपको बरदास होगा उस महिला को कस्ट नहीं है आप लोग मनीसा को इते सो जासे हो इतना प्रुसकार है इतना मैं अत्र लारी है क्यों मैं मैं बेटी हूँ किसी और हम भी हम भी एक महिला है हम भी समझते हैं हर जीज तो इतले निगेटिव में ना लीजेगा मैं जो समझाना चाहती थी स्याद आपको समझ में आई हो बात अनर्थ ना हो जाए बस यही मुचातेगी बचा लो अनर्थ होने से यार आप लोग के हाथ में सब कुछ है टेरे पती आई उसको भी समझो चलो बाइबाई